मेरा नाम विश्व छतवानी है, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट रहा हूँ और अभी Assistant Professor हूँ गवर्नमेंट कॉलेज में। इन दिनों में हमारी Income Tax की सीरीज़ चल रही है। ये हमारा नाइन्थ सैम्पल पेपर है, हमारा असेसमेंट ईयर है 24-25। आज भी अपन 25 MCQ करेंगे। पहला क्वेश्चन, ए लिमिटेड का गत वर्ष 2021-22 का अशोधित ह्रास 6 लाख रुपए है। इनके पास 6 लाख रुपए का अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है। ये एक लिमिटेड कंपनी है, मतलब कंपनी एसएससी का क्वेश्चन है, इसे आगे ले जाया जा सकता है। तो आप इसके सारे ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन पढ़ने के दौरान आप बोर होते हैं, इसलिए मैं सीधा ही मुद्दे पे आ जाऊंगा अगर काम की बात होगी तो। देखिए, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन क्या होता है। अगर आपकी इनकम में से, अगर आपकी इनकम इतनी नहीं है कि आप डेप्रिसिएशन लगा पाएँ, ठीक है। सपोज कीजिए कि किसी ने इनकम कमाई, उसका कुछ खर्चा हुआ, उसके पास, उसके बाद उसके पास 4 लाख का प्रॉफिट है, ठीक है, 4 लाख का प्रॉफिट है खर्चे काट के, उस अभी तक उसने डेप्रिसिएशन नहीं लगाया विच इज़ 10 लाख। तो अब क्या हो रहा है, प्रॉफिट से आप 4 लाख का तो डेप्रिसिएशन लगा सकते हो कि 4 लाख तक की तो इनकम है, बाकी जो 6 लाख का आप डेप्रिसिएशन वसूल नहीं कर पाते उसे हम कहते हैं अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन या अशोधित ह्रास, ठीक है। अब आपको ये करना चाहिए कि आपके जो बाकी के हेड होते हैं, house property, other source, capital gain, उससे आपको भरपाई करनी चाहिए। यानी अगर आपके बिजनेस हेड में इनकम नहीं है तो आपको जो पड़ोसी हेड होते हैं इंटर हेड एडजस्टमेंट की कोशिश करनी चाहिए। सैलरी हेड की तरफ आप नहीं जा सकते क्योंकि बेसिकली डेप्रिसिएशन कहीं ना कहीं PGBP से डिविएट होता है, तो आप सैलरी हेड की तरफ नहीं जा सकते। बाद के वर्षों में, बाद के वर्षों में आप इसे किसी भी हेड से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये बात इसलिए खास है क्योंकि जनरली हम किसी लॉस को कैरी फॉरवर्ड करते हैं तो उसे सेम हेड में एडजस्ट करते हैं। जैसे अगर हाउस प्रॉपर्टी का लॉस आगे जाएगा तो आगे जाके हाउस प्रॉपर्टी हेड से एडजस्ट होगा। लेकिन अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन एक ऐसी आइटम है जिसे आप आगे ले जाके किसी भी हेड से सेट ऑफ कर सकते हो, लेकिन वापस सैलरी से सेट ऑफ नहीं कर सकते। लॉजिक सिंपल है, जब सैलरी से मेन ईयर में जो मेन प्रीवियस ईयर था वहीं पे सेट ऑफ नहीं होने दिया तो आगे ले जाके भी आप सैलरी से सेट ऑफ नहीं कर पाओगे। तो दो खास बातें हैं अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है, आप समझ पाए। बाद में भी आप किसी भी हेड, अड़ोसी पड़ोसी हेड से जाके सेट ऑफ हो सकते हो। दूसरी बात है, हर जगह 8 साल का लिमिटेशन होता है, ठीक है, कहीं 8 साल होता है, कहीं 4 साल होता है, लेकिन इस लॉस को आप इनफाइनाइट पीरियड तक एडजस्ट कर सकते हो। तो दो बातें इन दोनों में जहां से आ जाए आपको, तो अनिश्चित काल तक आप इसकी पूर्ति किसी भी शीर्षक से कर सकते हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, indefinitely and set off against any head of income other than salary, तो सी इसका आंसर होगा।
चलिए इसके बाद कुछ इसके साथ मैंने एडिशनल नोट्स दिए हैं, वो मैंने बातों बातों में समझा दिए आपको। PDF के दौरान आपको ये मिल जाएंगे। PDF आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या तो फिर आप हमें व्हाट्सएप करके मंगा लीजिएगा। भारत में कॉफ़ी उगाकर एवं उसको संसाधित करके बेचने से आय का कितना प्रतिशत भाग कृषि आय होता है? Percentage of income from the sale of coffee grown and cured in India. तो देखिए, अगर इसको मैं बहुत सिंपल बता दूँ कॉफ़ी के मामले में, अगर आपने दो क्रियाएं करी है, केवल कॉफ़ी के मामले में आपने दो क्रियाएं की हैं, तो 25% आपकी मानी जाएगी बिजनेस इनकम और 75% आपकी मानी जाएगी एग्रीकल्चर इनकम, अगर आपने दो क्रियाएं की है। अगर सपोज कीजिए आपने चार क्रियाएं की है तो बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ कर ली, अगर बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ कर ली तो फिर 40% मानी जाती है बिजनेस इनकम और 60% मानी जाती है एग्रीकल्चर इनकम। तो इस केवल मैंने इतनी सी बात से बताया ना, तो आप इससे चार एमसीक्यू बना सकते हैं, क्योंकि कभी वो बिजनेस इनकम पूछ लेता है, कभी एग्रीकल्चर इनकम पूछ लेता है, ये बहुत आप ध्यान से देखिएगा। तो इसमें इन्होंने पूछा है कितना परसेंट कृषि आय होता है, तो they are asking about agriculture income. तो चूंकि दो क्रियाएं हैं ना, तो दो क्रियाएं होने पर 75% एग्रीकल्चर इनकम होगी, तो इसका आंसर डी माना जाएगा। तो आप इसको अब देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, वैसे पूरी टेबल बना रखी है मैंने, क्या बना क्या रखी है मैंने, क्या बना रखी है, ये टेबल अवेलेबल है कि जब आप कॉफ़ी केवल उगाते हैं और क्योर करते हैं तो 25% बिजनेस इनकम होती है। आप जब कॉफ़ी ग्रोन क्योर के अलावा रोस्टेड और ग्राउंडेड करते हैं तो 40% आपकी बिजनेस इनकम होती है। रबर के मामले में आसान है, 35% बिजनेस इनकम होती है और टी बिजनेस में आपकी 40% बिजनेस इनकम होती है, ठीक है। कुछ इनकम्स ऐसी होती हैं जो बिजनेस इनकम नहीं मानी जाती, जैसे पोल्ट्री फार्मिंग करना, फिशरीज करना, डेयरी फार्मिंग, ये सब आपकी एग्रीकल्चर इनकम नहीं मानी जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साझेदार की फर्म से डैश डैश आय कर मुक्त है। तो यूँ समझ लेते हैं अपन एग्जाम्पल से, जैसे ए है, बी है और सी है, इन तीनों ने मिलकर पार्टनरशिप फर्म बनाई। पार्टनरशिप फर्म आपने अकाउंट्स में भी पढ़ी होगी, ठीक है। अब ये मान लेते हैं कि जो ए है इसे फर्म से सैलरी मिला, ठीक है, सैलरी, कमीशन, फीस, कुछ भी नाम दे दो उसको, ग्रॉस वे में एक नाम देते हैं रेम्यूनरेशन मिला। तो ए को पार्टनरशिप फर्म से रेम्यूनरेशन मिला, ठीक है। इसके अलावा इसे पार्टनरशिप फर्म से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिला, ठीक है। और तीसरा ऐसे पार्टनरशिप फर्म से हो सकता है प्रॉफिट का हिस्सा मिला। सपोज कर लेते हैं कि इनको एंड में 3 लाख का प्रॉफिट हुआ तो सबके हिस्से में एक एक लाख रुपए का प्रॉफिट आया, ऐसा मान लेते हैं। मैं ये कह रहा हूँ फर्म से मिलने वाला वेतन या रेम्यूनरेशन टैक्सेबल होता है, फर्म से मिलने वाला पूंजी का ब्याज टैक्सेबल होता है। ये भी बता दूं, ये दोनों मदें इंडिविजुअल पार्टनर के लिए PGBP हेड में जाके टैक्सेबल होती है। ये समझाना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि जनरली किसी को सैलरी मिलती है तो वह सैलरी हेड में जाती है, लेकिन पार्टनर को जो सैलरी फर्म से मिलती है वो PGBP हेड में जाती है। इन, और इसी तरह से जैसे इंटरेस्ट होता है, इंटरेस्ट जब जनरली मिलता है तो वो अदर सोर्स में जाता है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में जाता है। लेकिन यहाँ पे जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल या इंटरेस्ट ऑन लोन जो पार्टनर को पार्टनरशिप फर्म से मिलता है वो PGBP हेड पे जाता है। दोनों आइटम में टैक्सेबल होती है, लेकिन फर्म से जो लाभ का हिस्सा मिलता है वो एग्जेम्प्ट होता है। इसका लॉजिक भी है, क्योंकि तीन लाख की इनकम अगर फर्म की हुई तो तीन लाख पर फर्म ने पहले ही टैक्स भर दिया, तो एक ही इनकम पे डबल डबल टैक्सेशन तो होगा नहीं कि एक बार जब फर्म ने कमाया तो उन पर टैक्स लगा दिया और फिर जब उसको रीडिस्ट्रीब्यूट किया तो पार्टनर्स पे भी लगा दिया, तो पार्टनर्स पे दोबारा इंटरेस्ट नहीं लगता। तो इसलिए मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है कि पार्टनर को जो फर्म से प्रॉफिट का हिस्सा मिलता है वो एग्जेम्प्ट होता है, साझेदारी फर्म के लाभों में से जो हिस्सा साझेदार को मिलता है वो एग्जेम्प्ट होता है। तो इसका आंसर सी आएगा। हर answer all of the above या नन ऑफ द अबव नहीं होता, ये थोड़ी सी आदत में आप डाल लीजिए, ठीक है। चलिए इसके बाद है वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के दौरान आशीष निम्नलिखित आय अर्जित करता है। आशीष को यूके विकास बॉन्ड पर ब्याज मिला, आ, इसको मिला है interest on UK development bonds, कुल चार लाख मिला है, one fourth being received in India, ठीक है। इसके अलावा इसे कैपिटल गेन हुआ है जो कि इसने इंडिया में लोकेटेड बिल्डिंग को बेचा है, हालांकि इसे ये पैसा हॉलैंड में रिसीव हुआ है। कि सर कहाँ पढ़ रहे हो, मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ कि भारत में एक भवन है उसको बेचने पे कैपिटल गेन हुआ, छः लाख रुपए हुआ, हालांकि वो हॉलैंड में प्राप्त हुआ। अब देखिए, अब ये ऑब्वियस सी बात है, पूछने वाला है कि आशीष की इनकम कितनी होगी। आशीष की इनकम ये पूछे इससे पहले मैं इससे ये पूछूंगा कि बताओ आशीष कौन है, resident and ordinary resident, resident या नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट, या आशीष इज नॉन रेजिडेंट. यानी पहले सबसे पहले ये डिसाइड करो कि आशीष इस क्वेश्चन में क्या है, उसी से टैक्सेबिलिटी डिसाइड होगी। मैं दो पॉइंट आपको बताता हूँ। अगर आशीष इस क्वेश्चन में रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, जिसको निवासी व सामान्य निवासी कहते हैं, तो ऐसे व्यक्ति की, ऐसे इंडिविजुअल की ग्लोबल इनकम टैक्सेबल होती है, मतलब इसने पूरी दुनिया में कहीं से भी कमाया वो सब टैक्सेबल होगा। इस केस में ये चार लाख और छः लाख, दस लाख रुपए पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा अगर ये व्यक्ति रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेजिडेंट है। अगर ये व्यक्ति, जैसे इस क्वेश्चन में लिखा है यदि आशीष निवासी है लेकिन सामान्य तौर पर भारत का निवासी नहीं है, यानी ये नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट वाली कैटेगरी है, लिखा है if Ashish is a resident but not ordinary resident, यानी ये एन ओ आर कैटेगरी का है, तो फिर क्या होगा? तो फिर हम ये देखेंगे, जैसे पहली इनकम है यूके विकास बॉन्ड पर ब्याज, तो ये अक्रू आउटसाइड है और मोस्टली रिसीव्ड आउटसाइड है। उस चार लाख में से केवल एक लाख रुपए इंडिया में रिसीव हुआ, तो केवल वही एक लाख टैक्सेबल होगा which is received in India. जो दूसरी इनकम है वो रिसीव्ड आउटसाइड है, रिसीव्ड एट हॉलैंड है, लेकिन एक्चुअली वो जो कैपिटल गेन है वो भारत की बिल्डिंग से संबंधित है। भारत में मान लो चंडीगढ़ में या दिल्ली में कोई बिल्डिंग थी, उसने वो बेची, तो ऐसी इनकम अक्रू इन इंडिया मानी जाती है, भले ही वो जो बिल्डिंग बेचने से पैसा मिला हो वो ये हॉलैंड शिफ्ट हो गया हो तो हॉलैंड में मिला हो, लेकिन वो बिल्डिंग जो है वो भारत में सिचुएटेड है, तो ऐसी इनकम भारत में हुई मानी जाएगी और ऐसी इनकम फिर टैक्सेबल होगी फॉर ऑल। तो बस, तो सात लाख रुपए इसका आंसर आएगा। सारे ऑप्शन देख लीजिए, तरह तरह के उन्होंने ऑप्शन दिए हैं। सात लाख रुपए आशीष की इनकम में जोड़ा जाएगा और टैक्स बनेगा तो वसूल किया जाएगा।
इसके बाद है मनोरंजन भत्ते की छूट मिलती है, deduction for entertainment allowance is availed by. तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। मनोरंजन भत्ते की छूट केवल और केवल सरकारी कर्मचारी को मिलती है, दोनों प्रकार के कर्मचारियों को नहीं मिलती है। गवर्नमेंट सर्वेंट को पाँच हज़ार रुपये तक की पाँच हज़ार मैक्सिमम है। इसके अलावा इनका बेसिक सैलरी का ट्वेंटी परसेंट भी देखा जाता है और ये भी देखा जाता है कि इनको रिसीव्ड कितना हुआ। इन तीनों में से जो छोटी राशि होती है, पर मोस्टली आप पाँच हज़ार रुपये याद रखिए और उससे भी ज़्यादा ये याद रखिए कि ये कटौती केवल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए है। ठीक है सर, तो इसका आंसर आपका ए रहने वाला है। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी ये एमसीक्यू क्वेश्चन बहुत अच्छे लग रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने दो हज़ार से भी ज़्यादा एमसीक्यू का एक क्वेश्चन बैंक तैयार किया है। उस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक के कुछ फीचर्स मैं आपको बताता हूँ। पहली बात तो ये कि ये करंट असेसमेंट ईयर के मुताबिक हैं। हम हर साल हमारा Income Tax का क्वेश्चन बैंक अपडेट किया करते हैं, तो आपको अपडेटेड एमसीक्यू मिलेंगे। दूसरी बात, साथ ही साथ आपको चैप्टर वाइज नोट्स मिला करेंगे। साथ ही साथ हमने पचास सैंपल पेपर भी दिए हैं ताकि आप देख सकें कि आपने कितनी तैयारी की है और तैयारी का लेवल कैसा है। साथ ही साथ पचास वीडियो लेक्चर्स आपको मिलेंगे ताकि क्वेश्चनों को अप्रोच कैसे करना है वो अप्रोच आपको सीखने को मिले। ये सारे के सारे क्वेश्चन हिंदी में और साथ ही साथ अंग्रेज़ी में भी हैं ताकि किसी भी मीडियम के स्टूडेंट्स इसको कर सकें। अगर आप Assistant Professor की तैयारी कर रहे हैं और UGC-NET Commerce की तैयारी कर रहे हैं तो ये Income Tax का क्वेश्चन बैंक आपके लिए रामबाण साबित होगा। आप फ़ोन पे भी इसे एक्सेस कर सकते हैं और अगर आप कंप्यूटर या अपने लैपटॉप पे भी इसको देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो ये दो हज़ार एम सी क्यू का क्वेश्चन बैंक हमारे ऐप पे अवेलेबल है, ज़रूर देखिएगा, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। सरकारी कर्मचारी के अवकाश ग्रहण करने पर करमुक्त है। वेल, ये क्वेश्चन पूछता है कि अगर जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय है वो रिटायर हो गया तो क्या होगा? तो कम्यूटेड वैल्यू ऑफ पेंशन, जो पेंशन का एक साथ पैसा मिलता है वो क्या होगा? तो वो होगा एग्जेम्प्ट। ग्रेचुटी की राशि जो मिलती है वो क्या होगी? एग्जेम्प्ट। छुट्टियों के बदले जो छुट्टियां हमने नहीं ली थी उसके बदले जो पैसा मिलेगा वो क्या होगा? एग्जेम्प्ट। तो गवर्नमेंट जॉब का मानिए कि गवर्नमेंट जॉब का एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये है कि जो आपके रिटायरमेंट बेनिफिट्स होते हैं वो सारे एग्जेम्प्ट होते हैं, उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता। अगर यही प्राइवेट सेक्टर होता तो पेंशन में हो सकता है कि आपको वन थर्ड डिडक्शन मिलता या वन हाफ डिडक्शन मिलता, ग्रेचुटी में आपको बीस लाख रुपए तक का एग्जेम्पशन मिलता, अर्नड लीव्स में आजकल पच्चीस लाख लिमिट हो गई है, पच्चीस लाख तक का एग्जेम्पशन मिलता, लेकिन रिमेनिंग अमाउंट टैक्सेबल होता। तो प्राइवेट सेक्टर्स में जो कुछ कुछ अमाउंट है वो टैक्सेबल होता, लेकिन गवर्नमेंट अमाउंट, गवर्नमेंट में ये जो सारे अमाउंट मिलते हैं ये फुल्ली एग्जेम्प्ट होते हैं। लेकिन आप ध्यान रखिएगा, पेंशन जो आपको टुकड़े टुकड़ों में मंथली मिलती है जिसको अनकम्यूटेड पेंशन बोलते हैं वो टैक्सेबल होती है, लेकिन पेंशन का वो हिस्सा जो आपने एक मुश्त ले लिया, एक साथ ले लिया, वो कम्प्लीटली एग्जेम्प्ट होता है। तो इस क्वेश्चन में तो ये सारे के सारे आइटम एग्जेम्प्ट होते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए लागत वृद्धि सूचकांक है। तो आपको पता है एक टर्म होती है कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स, कहाँ काम आती है? कैपिटल गेन में। क्यों काम आती है? जैसे सपोज करो कि हमने कोई बिल्डिंग सन 2000 2001 में खरीदी, ठीक है, और उसको हमने वर्ष 2023-24 में बेचा। सपोज करो उस समय हमने प्रॉपर्टी को 20 लाख में खरीदा और आज इस प्रॉपर्टी को हमने 75 लाख में बेचा, तो दुनिया तो क्या सोचेगी या सब लोग क्या सोचेंगे, वाह मज़ा आ गया, 20 लाख की चीज़ को 75 लाख में बेचा, 55 लाख कमा लिया। लेकिन आप भी जानते हो उस समय महंगाई का लेवल क्या था और अभी महंगाई का लेवल क्या है। तो क्या होता है, आपको ये मौका दिया जाएगा कि आप अपनी कॉस्ट को इन्फ्लेट कर सकते हो, आप अपनी कॉस्ट को लागत वृद्धि सूचकांक के हिसाब से बढ़ा सकते हो। तो फिर क्या होता है, मैं बता रहा हूँ, जैसे 20 लाख रुपए लिख लिया ऊपर, 20 लाख हमारी ओरिजिनल कॉस्ट है, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे जो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स है ट्रांसफर ईयर का। कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स सपोज करो आपने इस साल बेचा तो इस साल का इन्फ्लेशन इंडेक्स 348, इस क्वेश्चन का आंसर भी ये है, मैं तो आपको उसका प्रैक्टिकल इंप्लीकेशन बता रहा हूँ। 348 इसका इंडेक्सेशन नंबर है, तो अपन ये ले लेंगे, और यानी ऊपर तो अपन ले लेंगे सेल ईयर का यानी ट्रांसफर ईयर का इंडेक्स नंबर, और नीचे ले लेंगे अपन परचेज ईयर का या एक्विजिशन ईयर का transfer number, index number which was 100, ठीक है। तो आपको दो इंडेक्स नंबर याद रखने हैं, एक तो सन 2000-2001 का, जहाँ से आपकी ये नई series of cost inflation index शुरू हुई है। एक तो आपको स्टार्टिंग जो नंबर है वो याद रखना है 100, और एक आपको latest cost inflation index previous year 23-24 का याद रखना है, और वो है आपका 348, ठीक है। हर साल गजट में जारी कर दिया जाता है, राजपत्र में प्रकाशित कर दिया जाता है, आपको याद रखना है। इससे पहले वाले साल का यानी फिनेंशियल ईयर 22-23 के लिए इट वाज 331। बहुत ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसका कोई बहुत लॉजिक होता है, ठीक है। कोई मेमोरी ट्रिक से आप याद कर लो तो अलग बात है। तो यूज़ यही है कि कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स जो आपकी ओरिजिनल कॉस्ट है उसको इन्फ्लेटेड कॉस्ट में बदलने में काम आता है। जैसे अगर मैं अभी इसको चेंज करूं तो ये करीबन करीबन पैंसठ लाख साठ हज़ार हो जाएगा, ठीक है, चौंतीस अड़सठ नहीं सिक्सटी नाइन पॉइंट सिक्स, यानी गवर्नमेंट एक तरह से मानती है कि जो प्रॉपर्टी उस समय 20 लाख में खरीदी गई थी आज के समय उसका मूल्य 69.6 लाख होना चाहिए, और अगर मान लीजिए आपने उसे 75 लाख में बेचा भी तो आपको मात्र 5.4 लाख का कैपिटल गेन हुआ है। तो प्रॉपर्टी बेचने वाले के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट या बहुत ही यूजफुल है, इसको इंडेक्सेशन बेनिफिट बोलते हैं। तो इंडेक्सेशन बेनिफिट लेने के लिए यू मस्ट नो कि what is cost inflation index and how it is calculated. तो इसको कैलकुलेट नहीं करते, गवर्नमेंट पब्लिश करती है। 348 इसका याद करिएगा। ये वैसे स्टार्टिंग आपका है 2001 2002, मैं थोड़ा वहाँ गलत बोल गया, जीरो वन जीरो जीरो वन बोल गया मैं, 2001 2002 यहाँ से आपका पहला इंडेक्स नंबर रिलीज हुआ है और विच इज़ 100। और अभी जो लेटेस्ट चल रहा है, है ना, प्रीवियस ईयर 23-24 बोलो या फाइनेंशियल ईयर 23-24 बोलो, जो कि असेसमेंट ईयर 24-25 में एप्लीकेबल होगा, दैट इज़ 348, ठीक है। चलिए वेल अगला क्वेश्चन कहता है अनिरुद्ध नई दिल्ली में रहता है, उसकी बेसिक सैलरी दस हज़ार रुपये महीना है, उसमें से उसे डीए मिलता है, डीए एक्चुअली छः हज़ार रुपये महीना है, उसमें से सिक्सटी परसेंट वेतन का हिस्सा है, एच आर ए पाँच हज़ार रुपये महीना है, वो अपने द्वारा प्राप्त टर्नओवर पे एक परसेंट कमीशन का हकदार है। अनिरुद्ध प्रति महीना पचपन सौ का किराया अदा करते हैं। चालू वर्ष के दौरान उनके द्वारा हासिल किया गया टर्नओवर बारह लाख है। धारा दस तेरह ए के तहत छूट वाली एच आर ए की राशि होगी। तो बहुत लंबा क्वेश्चन है या प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। आपको जो एच आर ए मिलता है, आपको मतलब इस क्वेश्चन में अनिरुद्ध को, क्योंकि आपके पास अनिरुद्ध आया है, अनिरुद्ध को जो एच आर ए मिलता है उसका कुछ भाग एग्जेम्प्ट होगा। वो एग्जेम्प्ट कितना होगा, इसके तीन नियम हैं, आपको तीनों याद करने हैं। एक तो आप अनिरुद्ध से पूछो कि उसे कितना एच आर ए मिलता है। अगले पेपर में मैंने पूरी कैलकुलेशन कर रखी है, मैं वहीं से समझा दूंगा, मोटा नियम बता रहा हूँ। एक तो अनिरुद्ध से पूछो उसे एच आर ए कितना मिलता है, वो देखो। दूसरा अनिरुद्ध से पूछो कि उसकी सैलरी कितनी है और क्या वो सैलरी के दस परसेंट से ज़्यादा चुका रहा है। जो बात मैं आपको थ्योरेटिकल बोल रहा हूँ ना, उसको मैं वापस बोलता हूँ। अनिरुद्ध से पूछो कि भाई तेरी सैलरी कितनी है और क्या तू सैलरी के दस परसेंट से भी ज़्यादा चुका रहा है। यानी दूसरी आपको ये चीज़ चेक करनी हो, होगी अनिरुद्ध के लिए कि क्या उसका जो रेंट पेड है वो सैलरी के दस परसेंट से ज़्यादा है क्या। और तीसरा ये उसको ये पूछो कि सैलरी का फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट कितना होता है। चूँकि वो मेट्रो सिटी में रहता है तो सैलरी का फिफ्टी परसेंट पूछो उससे, ठीक है। अब सैलरी कैसे निकालेंगे? सैलरी का मतलब यहाँ होगा, सैलरी से जो मीनिंग होगा वो होगा बेसिक सैलरी लेनी है आपको, डीए लेना है, डीए जो which is under the terms of employment, DA जितना सेवा शर्तों के अनुसार है वो लेना है। और इसके अलावा अगर उसको सेलिंग कमीशन टर्नओवर की वजह से मिलता है तो फिर वो, या उसके सेलिंग एफर्ट की वजह से मिलता है तो वो लेना है। तो ये तीनों आपको कैलकुलेशन करनी है। अगले पेज पे मैं कैलकुलेशन करके आपको बता देता हूँ, यहाँ जगह कम है थोड़ी सी, ठीक है। फिर अपन देख लेंगे आंसर क्या आएगा। देखो मैंने क्या बोला, अनिरुद्ध से पूछो उसकी सैलरी कितनी है, तो उसने बताया था दस हज़ार रुपये महीना सैलरी है, तो वो ले लो। उसको डीए कितना मिलता है, छः हज़ार रुपये महीना, तो वैसे कितना हुआ बहत्तर हज़ार रुपये, लेकिन आपको केवल सिक्सटी परसेंट लेना है which is under the terms of employment, Hindi में बोलेगा सेवा शर्तों के अंतर्गत, उतना लेना है। इसके अलावा उसने जो भी टर्नओवर अचीव किया उसका एक परसेंट है, क्वेश्चन लिखा हुआ था। तो ये सब आप जोड़ दो, ये उसकी हो गई सैलरी। अब इस सैलरी का एक बार आप दस परसेंट निकाल लो तो वो होता है सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस। तो वो सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस से बहुत ज़्यादा पे कर रहा है। आपने क्वेश्चन में गौर किया होगा, वो पचपन सौ रुपया महीना किराया दे रहा है, तो he is paying sixty six thousand rupee. Sixty six thousand है रेंट पेड और सैलरी का दस परसेंट होता है सत्रह पाँच सौ बीस, तो अड़तालीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये। उसको जो एच आर ए रिसीव हुआ अपने एम्प्लॉयर से वो है पाँच हज़ार रुपये महीना, और सैलरी का फिफ्टी परसेंट निकालेंगे तो which is eighty seven thousand six hundred. इसमें से आपको लीस्ट लेना है, लीस्ट मतलब सबसे कम, इसको पढ़ा जाता है which ever is less, या पढ़ा जाता है which ever is least, आपको इसमें से लीस्ट अमाउंट लेना है। तो ये अड़तालीस हज़ार चार सौ अस्सी, एक बार और सीख लो। रिसीव्ड एच आर ए पूछे, वो तो पूछेगा नहीं, खैर आसान है। रिसीव्ड एच आर ए पूछे तो वो है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। अगर वो आपसे एग्जेम्प्टेड एच आर ए पूछे तो एग्जेम्प्टेड एच आर ए है फोर्टी एट चार सौ अस्सी। कई बार वो आपसे पूछेगा टैक्सेबल एच आर ए, तो एग्जेम्प्टेड एच आर ए को हटा के पीछे की तरफ तरफ जो बचेगा वो कहलाएगा आपका टैक्सेबल एच आर ए। तो ये आप हमेशा याद रखिएगा, इसमें से आपको छोटा अमाउंट लेना है, वो आपकी एग्जेम्पशन है। सेक्शन भी याद कर लेना टेन थर्टीन ए है ना, देख लें एक बार क्या था सेक्शन है इसकी। टेन धारा दस में एग्जेम्प्ट इनकम के बारे में बताया गया है, उसमें तेरह ए याद कर लीजिएगा, ठीक है। वेल, उद्गम स्थान पर कर की कटौती की जाती है। टीडीएस हम बहुत सुनते हैं, टीडीएस के बहुत सारे नियम, शर्तें, परसेंटेज हैं। टीडीएस कौन काटता है? टीडीएस जो भुगतान करता है वो काटता है। तो अगर टीडीएस में अगर आपको भुगतान करता ऑप्शन मिले तो आपको हमेशा भुगतानकर्ता को टिक करना है कि टीडीएस is deducted by पे, जो पेमेंट करने वाला होता है ना वो बाय पर्सन मेकिंग पेमेंट। लेकिन इसमें भुगतानकर्ता या पेमेंट करने वाला वर्ड नहीं है, तो फिर टीडीएस काटा जाएगा किसके द्वारा? एम्प्लॉयर के द्वारा। मतलब एक होता है एम्प्लॉयर यानी बॉस, और एक होता है एम्प्लॉय जो उसके पास काम करता है। तो टीडीएस कौन काटेगा? जो तनख्वाह देगा। जैसे अगर मैं इसको बोलूँ बॉस को बी बोलूँ और एम्प्लॉय को ई बोलूँ, तो इसकी सैलरी मान लीजिए बारह लाख रुपए है, इसकी सैलरी मान लीजिए लाख रुपए महीना है और बारह लाख रुपए है, तो बॉस इसे क्या करेगा, बारह लाख रुपए नहीं देगा, इसकी जो भी स्लैब के हिसाब से टैक्स कैलकुलेशन है वो टैक्स कैलकुलेशन करेगा। मान लेते हैं कि दो लाख रुपए टैक्स बन गया, तो बॉस इसके दो लाख रुपए काटेगा, दो लाख तो नहीं बनेंगे वैसे, एक लाख के आसपास बनेगा, एक लाख रुपया बॉस काटेगा और ग्यारह लाख रुपए इसे पेमेंट करेगा। तो टीडीएस कौन काटता है? पेमेंट करने वाला, या इस क्वेश्चन में कौन काटेगा? एम्प्लॉयर। टीडीएस गवर्नमेंट नहीं काटती। हाँ, अगर कहीं कहीं गवर्नमेंट पेमेंट करने वाली है, जैसे मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ तो गवर्नमेंट मुझे पेमेंट देती है तो गवर्नमेंट टीडीएस काट सकती है। लेकिन इसमें से जो बढ़िया ऑप्शन था, ठीक है, मैं कंफ्यूज नहीं करता, इसमें क्या क्या ऑप्शन था कि टीडीएस एम्प्लॉयर काटता है, गवर्नमेंट काटती है, आईटी डिपार्टमेंट काटता है, या इनकम टैक्स पेयर काटता है। नहीं, ये कोई नहीं काटता, टीडीएस काटता है एम्प्लॉयर, बॉस जो तनख्वाह देता है। और सरल शब्दों में और सही शब्दों में टीडीएस दिया जाता है, काटा जाता है जो भुगतान करता होता है उसके द्वारा। <coughs> बॉस इस क्वेश्चन में बारह लाख में से ग्यारह लाख रुपए सैलरी एम्प्लॉय को दे देगा, एक लाख रुपए टीडीएस काट के गवर्नमेंट को जमा करा देगा, ठीक है। इसके बाद है एक्स वाई जेड लिमिटेड, जो कि एक प्राइवेट लिमिटेड है, उसका एक कर्मचारी है, उसका नाम है संजय। संजय को ड्राइवर के साथ एक कार दी हुई है। कार की जो आ, कहें कैपेसिटी है वह one point six litre CC से कम है। आंशिक रूप से आधिकारिक यानी ऑफिशियल और आंशिक रूप से पर्सनल उद्देश्यों के लिए दी जाती है। कंपनी द्वारा जो खर्चे किए जाते हैं वो है मेंटेनेंस के, वो है बत्तीस हज़ार रुपये।
रनिंग और मेंटेनेंस, यानी रनिंग का मतलब पेट्रोल और मेंटेनेंस मतलब उसको बनाए रखने के, और ड्राइवर की सैलरी है छत्तीस हज़ार रुपये। असेसमेंट ईयर के लिए कार की सुविधा का मूल्यांकन क्या होगा? देखिए ये कौन सा टॉपिक है, सैलरी वाला टॉपिक है। सैलरी वाले टॉपिक में अगर किसी नौकरी करने वाले को कार की फैसिलिटी मिलती है तो उसमें बहुत बातें देखनी होती है। जैसे क्या क्या देखनी होती है कार में, पहले तो ये देखना होता है कि कार कंपनी की है या कार संजय की है, है ना। यहाँ लिख देते हैं कार एम्प्लॉ कंपनी की है या कार संजय की है। फिर कार जो मिली है वो आ, प्योर गवर्नमेंट काम के लिए मिली है, प्योर पर्सनल काम के लिए मिली है या मिक्स के लिए मिली है। जैसे इस क्वेश्चन में कार उसको मिक्स यूज़ के लिए मिली है, वो ऑफिशियल काम से भी जा सकता है, पर्सनल काम से भी जा सकता है, उसको यानी मिक्स पर्पज से मिली है। फिर इसमें ये देखना होता है कार छोटी है या बड़ी है। जैसे इस क्वेश्चन में इसको जो कार मिली हुई है वो कार छोटी मिली हुई है, ठीक है। फिर एक और बात देखनी होती है कि कार के साथ जो एडिशनल खर्चे हैं वो कौन करता है, तो कार के साथ जो एडिशनल खर्चे हैं वो कंपनी करती है। और लास्ट बात एक देखनी होती है कार को चलाने वाला सारथी यानी ड्राइवर मिला है या नहीं मिला है। जैसे इस क्वेश्चन में जो सारी बातें हैं उसके बाद कार की सुविधा का मूल्यांकन जो होगा वो होगा अट्ठारह सौ प्लस नौ सौ। Sir what is this? Car की सुविधा के लिए अट्ठारह सौ रुपये वैल्यू पकड़ी जाएगी और ड्राइवर की फैसिलिटी के लिए नौ सौ रुपये पकड़ा जाएगा। सत्ताईस सौ रुपये महीना टैक्सेबिलिटी फॉर संजय और बारह महीने की टैक्सेबिलिटी आप मल्टीप्लाई कर लेना, करीबन बत्तीस हज़ार चार सौ आएगा, ठीक है। मैं दोहराऊंगा नहीं, आप इन बातों को वापस सुन लीजिएगा। सी इसका आंसर होगा, संजय को कार मिली है, छोटी कार मिली है, पर्सनल प्लस ऑफिशियल दोनों कामों के लिए मिली है, ड्राइवर के साथ मिली है और खर्चे जो है वो कंपनी उठाती है। कार के अंदर बहुत सारे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, करीबन कार की फैसिलिटी से चौबीस एमसीक्यू बन सकते हैं आराम से, मोर देन चौबीस, पर चौबीस तो मिनिमम एमसीक्यू बन सकते हैं। तो इसको आपको कार फैसिलिटी का जो चार्ट होता है वो याद करके जाना पड़ेगा। मैंने उसमें से केवल one of the question pick किया है, मैं थोड़ा सा यहाँ बता देता हूँ आपको। ऑफिशियल पर्पस में अगर कार उसको ऑफिशियल पर्पस के लिए मिलती तो कुछ भी अमाउंट टैक्सेबल नहीं होता, अगर पर्सनल पर्पस के लिए मिलती तो फुल्ली टैक्सेबल होती, और अगर partly official and partly personal purpose है तो फिर मैंने बताया कि कार छोटी बड़ी वगैरह वगैरह फैक्टर्स को देखते हुए इनकम निकाली जाएगी। अट्ठारह सौ रुपये छोटी कार के लिए है और नौ सौ रुपये अगर ड्राइवर की सुविधा हो। भले ड्राइवर को कंपनी नौ हज़ार रुपये देती हो, क्योंकि आजकल नौ दस हज़ार से तो कहाँ कम ड्राइवर आएगा, लेकिन सुविधा के लिए, सुविधा का मूल्यांकन करते समय नौ सौ रुपये महीना ही जोड़ना है, ठीक है। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन कहता है supreme supreme court precedent in is binding on. Supreme court के जो मिसाल होते हैं, नज़ीर होते हैं, उदाहरण होते हैं, किन पे बाध्यकारी हैं। मान लीजिए कोई मामला आया, उस मामले पे या वैसे ही मामले पे सुप्रीम कोर्ट एक समय जजमेंट दे चुका है, तो फिर अब आपको ज़्यादा परमिशन, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर वैसा का वैसा मामला है और सुप्रीम कोर्ट यानी उस मामले में प्रेसिडेंट सेट है, यानी पहले ही कोई नज़ीर है, कोई आपके एग्जाम्पल लेने के लिए है, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट दिया वो कोर्ट्स जो लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट्स होते हैं उनको मानना पड़ेगा। जो अपीलेट ट्रिब्यूनल्स होते हैं, यानी अगर असेसी को कोई दिक्कत है तो वो अपीलेट ट्रिब्यूनल में भी जा सकता है, मतलब ये एक तरह से अर्ध न्यायकारी संस्थाएं होती है, वहाँ जा सकता है। वहाँ पे भी एक तरह से जजेस बैठते हैं, जो वैसे इनकम टैक्स ऑफिसर्स होते हैं बड़े बड़े, एज अ जज वो बैठते हैं। तो आप ट्रिब्यूनल में भी अपनी व्यथा दर्ज करा सकते हो और वो ट्रिब्यूनल सुप्रीम कोर्ट के दिए हुए जजमेंट को डेफिनेट मानेगा, ठीक है। इसके अलावा जो इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ होते हैं, ए ओज, असेसिंग ऑफिसर, कमिश्नर्स वगैरह, वो भी सुप्रीम कोर्ट को तो कोई ना कर ही नहीं सकता, है ना, नहीं तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग जाता है, न्यायालय की अवमानना का, का चार्ज लग जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट होते हैं वो सब पे बाध्यकारी होते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद कहता है श्री विकास ने स्वयं के रहने के लिए मकान एक अप्रैल 2021 को 10% की वार्षिक दर पे 15 लाख का लोन लिया। तो समझ में आता है कि इन्होंने मकान बनाने के लिए, एक होता है खरीदने के लिए लोन, इसने मकान बनवाने के लिए लोन लिया। घर का निर्माण जून 21 में शुरू हुआ और 30 जून 2023 को पूरा हुआ, ठीक है, यहाँ पे आके पूरा हो गया। उसने अब तक किसी भी तरह का लोन नहीं चुकाया है, तो इसके ऊपर लोन बाकी चल रहा है, यानी वो इस साल भी ब्याज भरेगा और उसने पहले भी ब्याज भरा था जब मकान बन रहा था। तो ये पूछ रहा है कि असेसमेंट या 24-25 के लिए सेक्शन 24 बी, जो कि ब्याज की सेक्शन होती है, ब्याज की कटौती के बारे में बात करती है, उसके लिए ब्याज कटौती की राशि कितनी होगी। वेल, पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि ये स्वयं के रहने का मकान है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का केस है, और इसने जो मकान बनवाया है, मैं आपको सीधा क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूँ, पहले समझा देता हूँ। इसने देखा जाएगा कि लोन कब लिया, जैसे इसने लोन लिया 1 अप्रैल 2021 को, और इसका मकान कब बना, तो इसका मकान बना 30 जून 2023 को। आप याद रखिएगा 30 जून 2023 आपको नहीं कंसीडर करनी, आपको उस वर्ष की मार्च कंसीडर करनी है। आपको ये मानना है कि अप्रैल 21 से लेके मार्च 23 तक इसके ऊपर लोन रहा, ये 2 साल की अवधि है। अब आपको इस 2 साल की अवधि का ब्याज निकालना है। तो जैसे 15 लाख की रकम है, 10% की रेट ऑफ इंटरेस्ट है और 2 साल का समय है, तो ये करीबन 3 लाख रुपए हो गया। इस 3 लाख रुपए का आपको वन बाय फाइव करना है। 3 लाख का वन बाय फाइव करने पे 60,000 रुपये आया। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसको 60,000 रुपये की कटौती मिलेगी। किस बात की? इसको बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट की। इसके अलावा, इसके अलावा 15 लाख का 10% ब्याज, 1.5 लाख रुपए इस साल का ब्याज है, 1.5 लाख की कटौती ये भी मिलेगी, यानी इसकी कुल कटौती की जो राशि होगी वो 2,10,000 रुपये होगी। लेकिन 2,10,000 की जगह मैंने 2 लाख लिखा।
क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड मकानों के केस में आपको दो लाख रुपए से ज़्यादा की कटौती नहीं मिल सकती। तो यही सारी बातें मैंने कैलकुलेशन के थ्रू वापस समझाई है। ये पहले क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, फिर बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, इसमें से आप दो लाख पिक कर लीजिएगा। अगर ये मकान let out होता तो इसे पूरी कटौती मिलती, दो दस की मिलती, लेकिन ये मकान सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो दो लाख रुपए तक रिस्ट्रिक्टेड है। वापस ये कैलकुलेशन मैं समझा रहा हूँ, एक बार देख लीजिए। इसने मकान बन, लोन कब से लिया से लेकर मकान कब तक बना, मकान बनने की एग्जैक्ट डेट नहीं देखनी, उससे पहले का जो मार्च है वहाँ तक पकड़ना है, फिर उन दो साल का ब्याज निकालना है, फिर उस दो साल के ब्याज पे आपको वन फिफ्थ कटौती हर साल मिलेगी। कटौती कहाँ से मिलना शुरू होती है वो भी सिखा देता हूँ। जैसे तीस जून दो हज़ार तेईस को इसका मकान बना, यानी इसका मकान जो कंप्लीट हुआ वो हुआ तेईस चौबीस में, इसका प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस से इसको कटौती मिलना शुरू हो जाएगी, और तेईस चौबीस, चौबीस पच्चीस, पच्चीस छब्बीस, छब्बीस सत्ताईस और सत्ताईस अट्ठाईस, इन पांच प्रीवियस ईयर्स तक इसको कटौती मिलेगी। इसका रेलेवेंट असेसमेंट ईयर आप सोच लीजिएगा। तो ये वो प्रीवियस ईयर है, ठीक है, असेसमेंट ईयर एक एक बढ़ जाएगा, इसको कटौती मिलेगी। साथ ही साथ इसको चालू वर्ष के ब्याज की कटौती मिलेगी, लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में दो लाख तक की लिमिट होती है। यही बातें मैंने सारी बताई अभी। एक इमारत एक अप्रैल उन्नीस सौ पचानवे को बीस लाख रुपए में अधिग्रहित की गई, बेसिकली इसको बीस लाख रुपए में एक्वायर किया गया नाइन्टी फाइव में, और जून दो हज़ार तेईस को इसे अस्सी लाख में बेच दिया गया। अप्रैल दो हज़ार एक को इस इमारत का फेयर मार्केट वैल्यू पच्चीस लाख था। इसी तारीख को इसका स्टाम्प ड्यूटी वैल्यू बाईस लाख रुपए था। असेसमेंट ईयर के लिए इस पर कैपिटल गेन निकालें। तो ये बहुत अच्छा एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन उन्होंने दिया है कि आप कैपिटल गेन कैसे निकालेंगे। मैं एक आपको आम बुद्धि से बात बताता हूँ। आम बुद्धि यानी आम जनता कैसे सोचती है जिनको टैक्स की बिल्कुल नॉलेज नहीं है, वो ये सोचते हैं कि हमने प्रॉपर्टी को बीस लाख रुपए में ख़रीदा तो हमारी जो परचेज कॉस्ट है वो है बीस लाख रुपए की, और हमने इसे अस्सी लाख रुपए में बेचा तो हमने साठ लाख रुपए कमा लिया। ठीक है, मोटे तौर पर उनको ये लगता है कि हमने साठ लाख कमा लिया। गवर्नमेंट ऐसा नहीं मानती। गवर्नमेंट ये कहती है कि बीस लाख रुपए में आपने ख़रीदा था, उस समय बहुत सस्ता ज़माना था, बहुत सस्ते में ख़रीदी थी आपने प्रॉपर्टी, तो तो उस कॉस्ट को इन्फ्लेट किया जाता है। लेकिन अब यहाँ पे ठहरिए, अगर आपने प्रॉपर्टी दो हज़ार एक से पहले प्राप्त की है तो आप, आप यानी असेसी कॉस्ट को भी ले सकता है और वो चाहे तो फेयर मार्केट वैल्यू को भी ले सकता है। ये है नियम, यानी वो चाहे तो अपनी रियल कॉस्ट को दिखाए और चाहे वैकल्पिक रूप से वो फेयर मार्केट वैल्यू जो उस समय का बाज़ार में मूल्य चल रहा था उसे दिखाए। तो उस समय मूल्य चल रहा था बाज़ार में पच्चीस लाख रुपए, तो पच्चीस लाख भी दिखा सकता है। पहले यही नियम था। फिर अब एक रीसेंट अमेंडमेंट आया है कि आप इनमें से जो भी मूल्य चाहो वो ले सकते हो। ऑब्वियस सी बात है वो पच्चीस लाख रुपए लेगा, लेकिन वो मूल्य स्टाम्प ड्यूटी वैल्यू से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि उस समय अगर उस जगह पे स्टाम्प ड्यूटी वैल्यू अवेलेबल था तो आप उससे ज़्यादा नहीं ले सकते। तो वैसे तो मैं पच्चीस लाख लेता, लेकिन इस क्वेश्चन में स्टाम्प ड्यूटी वैल्यू भी अवेलेबल है, इसलिए मैं बाईस लाख रुपए लूँगा। तो बस यही मुझे समझाना था कि आपकी मकान की कॉस्ट बाईस लाख रुपए ली जाएगी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे आज का जो इन्फ्लेशन इंडेक्स है, कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स, लागत वृद्धि सूचकांक से मल्टीप्लाई करेंगे, और उन्नीस सौ का लागत वृद्धि सूचकांक अवेलेबल ही नहीं है। जो सीरीज़ अवेलेबल है वो 2001 2002 से अवेलेबल है और वो 100 से स्टार्ट होती है, तो आपको 100 लेना है। तो आप 22 लाख रुपए को इससे मल्टीप्लाई कराओगे, इससे आपकी कॉस्ट आ जाएगी और इस कॉस्ट को आप 80 लाख से कंपेयर करोगे और दोनों का जो गैप होगा वो आपका कैपिटल गेन होगा। यही कैलकुलेशन मैंने सारी समझा दी है, लेकिन अब मैं इतना नहीं बोलूँगा, आप देख लीजिएगा। मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर तीन लाख चौवालीस आएगा। कैसे आएगा? बेसिकली बाईस लाख की आपकी कॉस्ट है और इन्फ्लेशन के हिसाब से आपकी कॉस्ट छिहत्तर लाख छप्पन हज़ार है। साधारण शब्दों में गवर्नमेंट भी मानती है कि जो चीज़ आज से तेईस चौबीस साल पहले सौ रुपये की थी और वो आज वो चीज़ तीन सौ अड़तालीस रुपये की हो गई, यानी वस्तुएं साढ़े तीन गुना महंगी हो गई हैं, ऐसा गवर्नमेंट तक मानती है। खैर, जो चीज़ उस समय बाईस लाख की थी उसकी प्रेजेंट वैल्यू है छिहत्तर लाख छप्पन हज़ार रुपये और चूंकि आपने इसे अस्सी लाख में बेचा तो आपने करीबन करीबन तीन लाख चौवालीस हज़ार रुपये कमाया है। तो three lakh forty four thousand आपका कैपिटल गेन, कौन सा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन माना जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद कहता है who amongst the following confers on the power to issue circular and notification या क्लैरिफिकेशन। सर्कुलर्स कौन भेजता है, नोटिफिकेशन कौन भेजता है, उसमें अगर किसी को कोई कंफ्यूजन होता है तो क्लैरिफिकेशन कौन भेजता है, तो वो भेजता है सीबीडीटी। आपको पता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है वो सीबीडीटी के अंतर्गत कार्य करता है। हालांकि सीबीडीटी वित्त मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, पर आ, किसी भी तरह का कन्फ्यूज़न, नोटिफिकेशन या क्लैरिफिकेशन क्लियर करने के लिए सीबीडीटी इशू करता है, central board of direct taxes issue करता है। इसका आंसर सी रहने वाला है। ठीक है, चलिए उसके बाद है amendment by the finance act are made applicable from. ये भी एक बुनियादी बात है जो बहुत समझने की ज़रूरत है। जैसे आप समझिए, अगर मैं कभी कहूँ फाइनेंस बिल 2022, तो ये किस वर्ष से संबंधित होगा? ये संबंधित होगा बाईस तेईस से। सिंपल याद कर लो, जो एंड में नाम खत्म होता है वहीं से संबंधित होता है। फाइनेंस बिल बाईस का संबंध होता होगा किससे? प्रीवियस ईयर बाईस तेईस से। और एप्लीकेबल असेसमेंट ईयर कौन सा होगा? तेईस चौबीस। वन मोर, अगर मैं कहूँ फाइनेंस बिल 2023 जो कि जनरली फरवरी तेईस में रखा गया होगा, वो किस वर्ष से संबंधित होगा? वो संबंधित होगा तेईस चौबीस से। और रेलेवेंट असेसमेंट ईयर कौन सा होगा? चौबीस पच्चीस। लास्ट, जो फाइनेंस बिल 2024 रख दिया गया है उसका संबंध किससे होगा? चौबीस पच्चीस से। असेसमेंट ईयर कौन सा होगा? पच्चीस छब्बीस। क्या समझाना चाहते हो? समझाना चाहता हूँ कि फाइनेंस बिल जो कि पास होने के बाद फाइनेंस एक्ट बन जाता है वो कब से एप्लीकेबल होता है? फर्स्ट ऑफ अप्रैल से, यानी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की फर्स्ट अप्रैल से। फाइनेंस बिल एप्लीकेबल होता है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट डे से, तो first day of next financial year A इसका आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए बोला Mister X acquires an assets which was previously used for scientific research for rupees two lakh seventy five thousand. Shri X एक संपत्ति प्राप्त करता है जिसका उपयोग पहले विज्ञान वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये में किया जाता था। गत वर्ष पंद्रह सोलह में धारा पैंतीस एक चार के तहत कटौती का दावा किया गया था। अनुसंधान पूरा होने के बाद संपत्ति को श्री एक्स के व्यवसाय के लिए उपयोग में लाया गया। परिसंपत्तियों के ब्लॉक में शामिल की जाने वाली संपत्ति की लागत है। वेल, ये क्वेश्चन ही एकदम से मुश्किल आएगा समझ में, पर बात क्या है मैं आपको स्टोरी बताता हूँ। एक मिस्टर एक्स होते थे, ठीक है, इन्होंने कभी एक प्रॉपर्टी को ख़रीदा था और उसको साइंटिफिक रिसर्च के लिए यूज़ किया था। ये बात है पंद्रह सोलह की, प्रीवियस ईयर पंद्रह सोलह में उन्होंने एक संपत्ति को ख़रीदा था, साइंटिफिक रिसर्च में यूज़ किया था और सेक्शन थर्टी फाइव में उसका जो बेनिफिट होता है, टैक्स बेनिफिट, वो ले लिया था। जैसे ही आप उस समय उनको टैक्स बेनिफिट या तो हंड्रेड परसेंट मिला होगा या वन फिफ्टी परसेंट मिला होगा, जो भी उस समय का नियम रहा होगा, पर उन्होंने टैक्स बेनिफिट ले लिया था। टैक्स बेनिफिट लेने के बाद उस, ठीक है, ले लिया आपने टैक्स बेनिफिट ले लिया, अब उस संपत्ति का जो मूल्य होगा वो ज़ीरो माना जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि अब आपने साइंटिफिक रिसर्च में उसको यूज़ कर लिया, ठीक है, प्रोजेक्ट पूरा हो गया, अब आप उसे बिजनेस में यूज़ ले रहे हो, बिजनेस में यूज़ ले रहे हो तो उसकी कॉस्ट को एज it is लिया जाएगा या कॉस्ट में से डेप्रिसिएशन घटाते हुए ब्लॉक में शामिल किया जाएगा। ऐसी प्रॉपर्टी को आप ब्लॉक में शामिल करोगे लेकिन जीरो वैल्यू पे, निल वैल्यू पे शामिल करोगे। यानी मान लेते हैं कि उस साइंटिफिक रिसर्च वाली प्रॉपर्टी के अलावा आपके पास दस लाख की प्रॉपर्टी है, ठीक है, और अब वो प्रोजेक्ट पूरा होने के बाद वो प्रॉपर्टी भी आप यहाँ ले आए, तो हो सकता है कि अकाउंटेंट उसे दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये पे ब्लॉक के अंदर जोड़ना चाहे, गलत। कुछ लोग ऐसे करेंगे कॉस्ट में से जो डेप्रिसिएशन बन सकता है छः सात साल का वो हटा के उसे शामिल करना चाहें, गलत। मैं कह रहा हूँ कि ऐसी संपत्ति को ब्लॉक में आपको ज़ीरो वैल्यू पे शामिल करना है। वाई? क्योंकि उसकी पूरी डिडक्शन, एग्जेम्पशन आप ले चुके हो, तो अब आपको अगर कुछ मूल्य जोड़ने दे दिया जाए तो फिर से आप डेप्रिसिएशन ले लोगे, यानी आप ज़रूरत से ज़्यादा कटौती ले लोगे, जो कि होने नहीं दिया जाएगा। इसलिए आपको ऐसी संपत्ति को ज़ीरो वैल्यू पे जोड़ना है। थोड़ा टेक्निकल क्वेश्चन था, बट होप मैं आपको समझा पाया थोड़ा बहुत। A winning from lottery is rupees fifty thousand and expenses incurred to earn such income is five thousand, its taxable income is. ये बहुत ही बुनियादी क्वेश्चन है। मान लीजिए एक व्यक्ति है, वो केरला में रहता है और आए दिन वहाँ पे लॉटरीज चलती हैं, ठीक है, वहाँ वो आए दिन लॉटरीज खींचता है, कभी वो पाँच सौ रुपये खर्च करता है, कभी आठ सौ रुपये खर्च करता है। मान लीजिए उसने पाँच हज़ार रुपये अब तक खर्च कर चुका है और एक दिन उसकी किस्मत खुली और उसको पचास हज़ार रुपये का लॉटरी का इनाम लगा। नाउ द क्वेश्चन इज़ कि Income Tax में जब वो Income Tax भरेगा तो वो अपनी इनकम पैंतालीस हज़ार रुपये शो करेगा या वो अपनी इनकम पचास हज़ार शो करेगा या वो अपनी इनकम शो ही नहीं करेगा। तो लॉटरी से होने वाली इनकम यानी संयोग या किस्मत से होने वाली इनकम पे टैक्स लगेगा। ऐसी इनकम को कैजुअल इनकम बोलेंगे और कैजुअल इनकम पूरी की पूरी ग्रॉस टैक्सेबल होगी। कहने का मतलब है आपने उस इनकम को पाने के लिए अगर कोई खर्चा किया तो उसकी कोई कटौती आपको नहीं मिलेगी। आप वो तो उसका लॉजिक सिंपल है, वो ये कहेगा कि सर मैं पचास पे टैक्स नहीं दूंगा, पाँच मेरे खर्च भी तो हैं, मैं तो पैंतालीस हज़ार पे टैक्स दूंगा। नहीं, कैजुअल इनकम पे आपको पचास हज़ार रुपये जो था इस क्वेश्चन में उस पर टैक्स देना पड़ेगा, आपको कोई रिलैक्सेशन रियायत नहीं मिलेगी। ऐसा क्यों किया जाता है? इसके पीछे लॉजिक ये होता है कि ऐसी चीज़ों को हतोत्साहित करने की कोशिश की जाती है, ऐसी चीज़ों को प्रमोट नहीं किया जाता, किया जाता, डीमोटिवेट किया जाता है। तो कि लोग लॉटरी, लोग लोग कई बार क्या होता है, काम धंधा छोड़ के केवल किस्मत के भरोसे लॉटरी खींचने लग जाते हैं। तो उस चीज़ को थोड़ा सा डीमोटिवेट किया गया है टैक्स वाले प्रोस्पेक्ट से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मिस्टर एक्स जो कि एक रिटेलर हैं, उन्होंने एक फर्नीचर अक्वायर किया दस मई दो हज़ार तेईस को दस हज़ार रुपये में कैश देके, और उसके बाद उन्होंने पंद्रह मई को पंद्रह हज़ार रुपये दे के और बीस हज़ार रुपये, अच्छा पंद्रह हज़ार का तो बियरर चेक दिया है और बीस हज़ार रुपये का लाइक अकाउंट पे ही चेक दिया है। तो डेप्रीसिएशन कितना अलाउ किया जाएगा? तो बात ध्यान दीजिएगा, आपने फर्नीचर खरीदा, आपको ये पता है कि दस हज़ार से ज़्यादा, दस हज़ार से ज़्यादा का कैश एक्सपेंस आप नहीं कर सकते, ठीक है। इन्होंने पहले मामले में एग्जैक्ट दस हज़ार का कैश एक्सपेंस किया है, यानी ये अलाउड है। दूसरे मामले में इन्होंने पंद्रह हज़ार का पेमेंट किया है और ये पंद्रह हज़ार इन्होंने बियरर चेक से दिया है, जिसे अपन हिंदी में वाहक चेक बोलते हैं और आम भाषा में जिसको अपन सेल्फ वाला चेक बोलते हैं कि अपने पार्टी को सेल्फ का चेक दिया जो जाके काउंटर पे कैश ले लेगा, ठीक है, गलत किया। इसके अलावा अपन ने बीस हज़ार रुपये का पेमेंट किया है फर्नीचर वालों को और इसके लिए अपन ने उसको अकाउंट पे ही चेक दिया है, यानी पैसा उसके अकाउंट में जाके जमा होगा। बियरर चेक का पैसा अकाउंट में जमा नहीं होता, बियरर चेक का पैसा काउंटर में मिल जाता है। ओके, हम ये कहना चाहते हैं कि आपने तीस हज़ार रुपये का फर्नीचर ख़रीदा तो इस तीस हज़ार रुपये के फर्नीचर पे आपको दस परसेंट का डेप्रीसिएशन अलाउ होगा और आपको तीन हज़ार का डेप्रीसिएशन अलाउ होगा। इसमें समझने वाली तीन बातें थी। पहली बात तो आप ये समझिए कि फर्नीचर पे रेट ऑफ डेप्रिसिएशन क्या होता है, वो होता है दस परसेंट। दूसरा, इसमें आपको नियम समझना था फोर्टी ए थ्री, जिसके अंदर आपको बताया गया है कि आपको दस हज़ार रुपये से ज़्यादा का किसी को पेमेंट करना है तो आपको वो कैश या बियरर चेक से नहीं करना चाहिए, वो आपको अकाउंट पे ही चेक या जो इलेक्ट्रॉनिक तरीके credit card, debit card, UPI, net banking, IMPS वगैरह उससे करना चाहिए, ठीक है। और तीसरी बात इससे ये निकल के आती है कि अगर आपने किसी और तरीके से, जो हमने मना किया कि आप बियरर चेक से पेमेंट नहीं करेंगे, फिर भी आपने पेमेंट किया, अगर आप ऐसा करोगे तो आपको फिर डेप्रीसिएशन अलाउ हम नहीं करेंगे। ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बोलता है असेसी को कि आपने पंद्रह हज़ार की ये जो चीज़ खरीदी इस पर हम डेप्रीसिएशन आपको अलाउ नहीं करने देंगे। तो तीस हज़ार रुपये पे तीन हज़ार का डेप्रीसिएशन आप क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। ये समझने वाली चीज़ थी।
वेल, इसके बाद आप देखिए एक्स वाई जेड ने, एक्स वाई जेड लिमिटेड ने पेटेंट और कॉपीराइट के लिए प-, डेढ़ लाख रुपए का खर्चा किया, ठीक है। इन्होंने एक अप्रैल 2023 को यानी प्रीवियस ईयर 23-24 में डेढ़ लाख रुपए का खर्चा किया पेटेंट पे और कॉपीराइट पे। तो क्या, आ, पूछ रहा है ऐसे खर्चे का क्या होगा? ऐसे खर्चे पे आप डेप्रिसिएशन ले सकते हो। डेप्रिसिएशन आप 25% की रेट से ले सकते हो क्योंकि इंटेंजिबल एसेट्स पे 25% की रेट अलाउड है। आपके 180 दिन भी पूरे हो गए हैं तो आप इसका आंसर लाइक सी हो जाएगा, subject to depreciation 25% under section 32। नियम देख लीजिए, trademark, franchisee, licence, patent, copyright, know how या अदर कमर्शियल और business rights of identical nature पे रेट ऑफ डेप्रिसिएशन 25% है। पार्ट बी का मतलब है जो पार्ट ए है वो टेंजिबल एसेट्स के लिए है, जो पार्ट बी है वो इनटेंजिबल एसेट्स के लिए है। सभी पे 25% की रेट है। वेल, इसके बाद एक क्वेश्चन है, under section 44 A E pre assumptive taxation is applicable at a particular rate provided the assessee is the owner of a maximum of certain number of goods carriages, the rate per month or part of the month relevant for assessment year 24-25 कर लीजिए and the maximum number specified under section R। तो एक लंबा क्वेश्चन है पर मैं मूल बात बताता हूँ। एक होता है सेक्शन 44 ए ई, किन के लिए है? जो गाड़ी मालिक है, जो गाड़ियों को चलाते हैं, ठीक है। कौन इस सेक्शन में जा सकते हैं? जिनके पास 10 तक गाड़ियाँ हैं। अगर किसी भी वर्ष में आपके पास 10 से ज़्यादा गाड़ियाँ हैं, किसी भी वर्ष में वर्ष के एक हिस्से के लिए भी अगर आपके पास 10 से ज़्यादा गाड़ियाँ हैं तो फिर आप इस सेक्शन का लाभ नहीं ले सकते। हाँ, 10 तक गाड़ियाँ हैं तो ले सकते हैं। इसमें गाड़ियाँ दो तरह की होती है, बड़ी गाड़ी है, छोटी गाड़ी। बड़ी गाड़ी का मतलब 12 टन से ज़्यादा वज़न वाली गाड़ी, खाली गाड़ी में जो वज़न हो वो 12 टन से ज़्यादा हो, अगर ऐसा है तो आपको लेना है हज़ार रुपया पर मंथ, हज़ार रुपया पर टन। पूरा नियम होता है हज़ार रुपया पर टन पर मंथ। यानी सरल शब्द में बताऊँ, अगर आपके पास एक ऐसी गाड़ी है जिसकी 18 टन कैपेसिटी है तो आपकी इनकम, आपकी इनकम 18,000 महीने मानी जाएगी। मतलब उस गाड़ी की इनकम ज़्यादा हो सकती है, कम हो सकती है, लेकिन 18 टन कैपेसिटी होने पे आपकी इनकम 18,000 रुपया महीना मान ली जाएगी, चाहे आपके पास पूरा महीना वो गाड़ी रहे या महीने का एक हिस्सा गाड़ी रहे। अगर, अगर आपके पास गाड़ी छोटी है, 12 टन से छोटी है, तो फिर आपकी इनकम साढ़े सात हज़ार रुपये महीना मानी जाएगी। तो अगर आपके पास कोई गाड़ी छोटी है तो आपकी इनकम साढ़े सात हज़ार रुपये महीना और यानी पूरे साल की इनकम नब्बे हज़ार मानी जाएगी। तो इसमें आप सारे ऑप्शन पढ़िएगा। किसी भी समय आपके पास 10 से ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आ, मुझे ये वाला काफ़ी डी वाला सही लग रहा है। इसमें बिना वज़न के हज़ार रुपये प्रति टन लेना है। अगर आपका भारी मालगाड़ी है तो, अन्य कोई मालगाड़ी है तो साढ़े सात हज़ार लेना है। कभी भी आपका 10 से ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं होनी चाहिए। अभी सारा पढ़ लीजिएगा क्योंकि लंबे चौड़े लिखे हैं तो ठीक है। चलिए इक्कीसवां question, the due date of filing of return for a company with a business loss of one lakh thirty thousand for assessment year 24-25। ये पूछ रहा है कि I T R किस तारीख तक फाइल करना पड़ेगा अगर एक कंपनी है तो। देखिए अगर कंपनी है तो उसकी ऑडिट होगी, तो बाकी सबके लिए 31 जुलाई डेट है। यानी अगर असेसमेंट ईयर 24-25 है, पूरी बात करें, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस यानी प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस, तो आपने इकतीस मार्च 2024 तक तो इनकम कमाई और इकतीस जुलाई 2024 तक आपको हिसाब देना होगा अगर आप एक नॉन ऑडिटेड आदमी हो तो। मैं फिर बोलता हूँ, प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस मार्च 2024 को समय ख़त्म हो जाता है, उसके बाद आपको चार महीने का समय मिलता है, अप्रैल मई जून जुलाई, चार महीने तक आपको रिटर्न अपना फाइल करना होता है अगर आप एक नॉन ऑडिटेड पर्सन हैं तो। लेकिन कंपनी के मामले में उनकी कंपलसरी ऑडिट होती है और जिनकी ऑडिट होती है उनको थोड़ा समय और मिलेगा, उनको अगस्त सितंबर अक्टूबर, उनको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक का समय मिलेगा। तो इनको अपना आईटीआर, चाहे प्रॉफिट में हो चाहे लॉस में हो, उनको अपना आईटीआर फाइल करना कंपलसरी है और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक इनको अपना आईटीआर भरना होगा। सी इसका आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, इसमें कुछ बात याद रख लीजिए, जनरली जो जिनकी ऑडिट नहीं होनी होती उनको इकतीस जुलाई तक रिटर्न फाइल करनी है। जिनके भी बिजनेस में ऑडिट रिक्वायरमेंट है उनको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक रिटर्न फाइल करनी है। अगर कुछ लोग इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन्स करते हैं तो उनको तीस नवंबर तक अपनी आईटीआर फाइल करनी है। अगर आप अपनी रिटर्न में चेंज करना चाहते हो, संशोधन करना चाहते हो तो दिसंबर तक रिटर्न पे संशोधन कर सकते हो। अगर आप जुलाई में लेट हो गए, रिटर्न नहीं भर पाए, तो भी आपको दिसंबर तक रिटर्न भरनी पड़ेगी, उसके बाद आपको मौका नहीं मिलेगा। और जो अपडेटेड रिटर्न होती है वो असेसमेंट ईयर समाप्त होने के दो साल बाद तक होती है। तो असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस कब ख़त्म होगा? मार्च दो हज़ार पच्चीस में। तो मार्च दो हज़ार सत्ताईस तक आप अपडेटेड रिटर्न भर सकते हो। ये एक नया क्लॉज जोड़ा गया है। चलिए इसके बाद है मिस्टर सरल हैं। The tax liability of Mister Saral who attained the age of sixty year on thirty first March two thousand twenty four, तो ये साठ साल के हो गए हैं, ध्यान रखिएगा। And does not opt for the provision of section एक सौ पंद्रह बी ए सी। एक सौ पंद्रह ए बी ए सी जो सेक्शन है वो न्यू टैक्स रिजीम है, लेकिन उन्होंने नए टैक्स रिजीम को नहीं अपनाया है प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस के लिए। और इसकी टोटल इनकम पाँच लाख साठ हज़ार है, हालांकि अपनाना चाहिए था, फ़ायदे में जाते, बट ठीक है, इन्होंने नहीं अपनाया है न्यू टैक्स रिजीम को। और इनकी जो टोटल इनकम है उसके अंदर सैलरी है और इंटरेस्ट ऑन एफडी है। और इसने अपन से पूछा है कि बताइए उनका टैक्स कितना बनेगा, ठीक है, आपको इनकी टैक्स लायबिलिटी बतानी है, तो आप ध्यान से समझिए। पहली बात तो यह है कि इसने प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस जो कि इकतीस मार्च 2024 को समाप्त होता है, उससे पहले पहले सिक्सटी ईयर की एज प्राप्त कर ली है, तो ये व्यक्ति सीनियर सिटीज़न है। बाकी सबके लिए ढाई लाख की लिमिट होती है, सीनियर सिटीज़न के लिए तीन लाख की लिमिट होती है। तीन लाख तक इसके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगेगा। और तीन लाख से लगा के पाँच लाख तक की जो इनकम होती है, बीच की इनकम है, उस पर इसके ऊपर बीस परसेंट टैक्स लगेगा, ठीक है, पक्का बात है, बीस परसेंट लगेगा, पाँच परसेंट, पाँच परसेंट टैक्स लगेगा। और उसके बाद जो पाँच लाख से ऊपर वाली इनकम है, यानी जो साठ हज़ार की इनकम है, इस पर इसके ऊपर बीस परसेंट टैक्स लगेगा, ठीक है। और लास्ट में आके जो भी बनेगा उसमें चार percent health and education cess जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो ये सारी कैलकुलेशन अगले पेज पे की हुई है, मैं आपको वहाँ से समझा देता हूँ। देखिए जो लोग इस पे चलिए सीनियर सिटीज़न पे, जो लोग सीनियर सिटीज़न हैं और ठीक है, इन्होंने ढाई तीन लाख तक, तीन लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। तीन लाख से लेके पाँच लाख पे इनका पाँच परसेंट टैक्स लगेगा। और पाँच लाख से ऊपर वाली इनकम पे, ठीक है, पाँच लाख से दस लाख के ब्रैकेट में बीस परसेंट टैक्स लगेगा। और लास्ट में इनका चार percent health and education cess लगेगा। और आप कहेंगे सर रिबेट, रिबेट पुराना जो टैक्स रिजीम है उसमें रिबेट उनको मिलती है जिनकी इनकम पाँच लाख तक हो, लेकिन इनकी इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है इसलिए इनको कोई रिबेट नहीं मिलेगा। रिबेट मिलनी भी होती तो हेल्थ एंड एजुकेशन से इससे पहले मिलती है, पर वो इनको कोई ऐसी रिबेट नहीं मिलेगी। और बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये इनका टैक्स बनेगा, ठीक है। मेन बात क्या है कि आपको क्वेश्चन देखते ही उसके नियम याद आने चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ जैसे स्क्रीन पे क्वेश्चन आए आप स्क्रीन को क्रॉस कर लीजिए और खुद ही क्वेश्चन कीजिए। अब एक गौरव करके व्यक्ति है, वो निवासी है, उसका आश्रित भाई है, उसके इलाज पे उन्होंने पंद्रह हज़ार खर्च किए, भाई को गंभीर विकलांगता है। तो ये इसमें ना ये सारे शब्द मायने रखते हैं कि पहली बात तो गौरव एक निवासी है, ठीक है, तो यानी ये रेजिडेंट है, रेजिडेंट को जनरली कटौती आराम से मिलती है। दूसरी बात ये कि इसका जो भाई है वो आश्रित है यानी डिपेंडेंट है, तो डिपेंडेंट का डी। और तीसरी बात है उनको गंभीर विकलांगता है, ठीक है, डिसेबिलिटी है। तो जब ये डी डी हो जाता है ना कि कोई व्यष्टि के ऊपर डिपेंडेंट है और डिसेबल है, तो फिर एटी डबल डी सेक्शन लगता है। एटी डबल डी में या तो पचहत्तर हज़ार की कटौती मिलती है या सवा लाख की कटौती मिलती है। चूँकि गंभीर असमर्थता आ जाती है तो सवा लाख की कटौती मिलती है। अब आप ये कह सकते हैं कि इस व्यक्ति ने अपने भाई के इलाज पे मात्र पंद्रह हज़ार खर्च किए और ज़्यादा से ज़्यादा बीस हज़ार एल आई सी में जमा कराए, तो उसको कटौती पैंतीस हज़ार तक की मिलनी चाहिए, पर ऐसा नहीं है। एटी डबल डी में कुछ प्रूफ्स देने पे आपको डायरेक्ट डिडक्शन मिलेगी। तो एटी डबल डी को आप दो तरह से याद कर सकते हैं, D D direct deduction, D D dependent disability. तो अगर किसी डिसेबल की बीमारी पे, उसके मेंटेनेंस पे, रिहेबिलिटेशन पे आपने पैसा खर्च किया है तो आपको बिल्कुल कटौती मिलेगी और आपको सवा लाख रुपए की कटौती मिलेगी। डी इसका आंसर रहने वाला है, ठीक है। चलिए बस एक दो क्वेश्चन और हैं। इसके बाद कहता है मिस्टर शर्मा ने स्वच्छ भारत कोष में पचास हज़ार रुपये और राजीव गांधी फाउंडेशन में बीस हज़ार का चेक से दान दिया है। अच्छी बात है। उन्होंने एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट को भी दस हज़ार का दान दिया है, लेकिन नकद दान दिया है। और बताइए एटी जी के तहत इनको कितनी कटौती मिलेगी। देखिए एटी जी के तहत जब आप डोनेशन देते हो तो इसमें एक तो होते हैं लिमिट वाले डोनेशन और एक होते हैं विदाउट लिमिट वाले डोनेशन। विदाउट लिमिट में भी दो हैं, एक तो है हंड्रेड परसेंट डोनेशन और एक है फिफ्टी परसेंट डोनेशन। तो ये जो उन्होंने स्वच्छ भारत कोष में लोन डोनेशन दिया है ये विदाउट लिमिट में है। पचास हज़ार का दान देने पे इनको पचास हज़ार की कटौती मिलेगी। इसके अलावा राजीव गांधी फाउंडेशन में इन्होंने बीस हज़ार का दान दिया है जो कि विदाउट लिमिट में तो है लेकिन फिफ्टी परसेंट कैटेगरी में। इसमें आप गांधी खानदान याद कर सकते हैं, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और एक है ना, ये नाम कुछ एक याद कर लीजिए। इनमें आप फिफ्टी परसेंट कैटेगरी में जाएंगे तो बीस हज़ार का दान देने पे आपको दस हज़ार की कटौती मिलेगी। ये जो आपने कैश डोनेशन दिया है, वैसे आप चैरिटेबल ट्रस्ट को डोनेशन देते हो तो आपकी लिमिट देखी जाती है और लिमिट देखने के बाद फिफ्टी परसेंट कटौती दी जाती है, यानी इसमें भी आधी कटौती मिलती है वो भी लिमिट देख के। लेकिन अगर आपने दान कैश में दिया है तो दो हज़ार से ज़्यादा का दान आप कैश में नहीं दे सकते। इसने ऐसा किया तो उसको कटौती नहीं मिलेगी, तो इस दस हज़ार की कोई कटौती नहीं मिलेगी। तो इसको क्वेश्चन में कुल मिला के साठ हज़ार रुपये की कटौती मिलेगी, सिक्सटी थाउजेंड की। ठीक है, चलिए, तो ये पूरी एक लिस्ट लगी हुई है, यहाँ पे देख लीजिए। जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल फंड में, prime prime minister drought relief fund जिसको अकाल सहायता कोष बोलते हैं, इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट में और राजीव गांधी फाउंडेशन में, इनमें आप जितना दान दोगे कटौती आपको आधी मिलेगी, फिफ्टी परसेंट कटौती मिलेगी। ठीक है, चलिए इसके बाद आज का आखिरी क्वेश्चन, काफ़ी हैवी चैप्टर रहा आज का। Total income of a person is determined on the basis of his. किसी व्यक्ति की टोटल इनकम आप कैसे निकालते हो, तो ये हम निकालते हैं उसके रेजिडेंशियल स्टेटस के बेसिस पे। टोटल इनकम, जैसे अगर आपको आज का लेक्चर याद रहा हो तो उसके अंदर एक आशीष था, ठीक है, आशीष को यूके बॉन्ड से इनकम हुई थी और हॉलैंड से इनकम हुई थी। तो हमने टैक्स कैसे लगाया, ये देख के कि वो रेजिडेंट है या नहीं। उस क्वेश्चन में वो resident and not ordinary resident था। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इनकम को टैक्सेबल करने से पहले उसका रेजिडेंशियल स्टेटस चेक करते हैं, तो ही उसके बाद देखा जाता है कि उसकी इनकम जोड़ी जाएगी कि नहीं जोड़ी जाएगी। तो टैक्सेबिलिटी हमेशा रेजिडेंशियल स्टेटस के बेसिस पे निकाली जाती है, ना जेंडर के बेसिस पे, ना सिटीजनशिप के बेसिस पे, ना एजुकेशन के बेसिस पे। होप वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। कोई बात पूछनी बतानी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.